मित्रों आप सभी का आज की प्रेश्वार्ता में स्वागत है मैं तिन दिन और तिन रात से मनिपूर के असान्त इलाकों का द्वारा कर रहा हूँ मनिपूर की हाल की सिती की जानकारी देने है तू इस प्रेश्वार्ता का आयोजन किया गया है 29 अप्रिल को मनिपूर हाई कॉर्ट ने मैं कोई जिजग के बगर कह सकता हूँ एक जल्द बाज फैसले के कारण यहाँ पर जाती है हिंसा और दो ग्रूपों के बीच में हिंसा की सुरुवात हुए विगत छे वर्सों से जब से मनिपूर में भारतिय जनता पार्टी की सरकार आई मनिपूर बंद, ब्लोकेट, कर्फ्यू और हिंसा से मुक्द हो गया था नरेंद्र मोदी जी के नेत्रूतों में भारतिय जनता पार्टी की मनिपूर सरकार हमारे मुक्खे मंत्री जी के नेत्रूतों में इस डबल एंजिन की सरकार ने विकास के सारे पेरामिटर्स में अबूद पूर्व सिद्धिया हासिल की ये छे साल मनिपूर के इत्यास में विकास और सांति के छे साल के रुप में जाने जाते है चाहे सेंटरल इंस्ट्रिटिशन लाना हो चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाना हो बढ़ावा करना हो इंडस्ट्रियल इन्वेस्ट्मेंट लाना हो एजुकेशनल इंस्ट्रिटिशन को सुचारू रूप से चला कर मनिपूर को नौर्थ इस्ट के एजुकेशन और स्पॉर्ट्स में हब बनानी की बात हो हर क्षेत्र में सान्ती के कारण मनिपूर विकास के रास्ते पर चल पड़ा रहा हो विगट लगबग एक महिने से मनिपूर में हिंसक गट्टाए हुई है सबसे पहले तो मैं जिन दुर्भाग्यपूर नागरिकों की हाल की हिंसा में मृत्यू है इस सभी के परिवारों के प्रति देश के प्रधानमंत्री जी की और से मेरी और से और भारत सरकार की और से इनके प्रति समवेद नाव्यक्त करता हूं जान किसी की भी गई हो देश के नागरिक की जान जाती है तब हम सबको मुझे आपको सभी को दुख होना बहुत स्वाभाविक है इस दो दिन के दौरान मैंने धेर सारे आइधर और साइड के लोगों से मुलाकात की है मैंने इतीन दिनों में अस्थाई केम्पो का दौरा किया है इतीन दिनों के अंदर मनिपूर के अलग-अलग हिस्सों में इमफाल, मोरे, चुराचानपूर, कौमपोक्वी सभी जगे जाकर नागरीकों के प्रतिनिदी मंडल और आहत लोगों से चर्चा करने का प्रयास किया है राज्य के कैबिनेट मंत्रियों के साथ भी मीटिंग की है महिला संगठनों के साथ भी दोनों और मेरी मीटिंग हुई है मतई समुदाय के लगबग 22 CSO को मैं मिल चुका हूँ इसी प्रकार से कुकी समुदाय के भी 25 से जादा CSO के साथ मेरी मीटिंग हुई है बुद्धी जीवी संगठन, प्रोफेसर, रिटाइड अपसर, समाज के सभी वर्गों के साथ सान्ती लाने के उपायों के लिए और सान्ती की चर्चा के लिए मेरी बादचीत हुई है अलग अलग ग्यारा पॉलिटिकल पार्टियों के नेताओं के साथ भी मेरी डिटेल चर्चा हुई है ओलम्पियंस और आश्ट्रिय खेलों में खेले हुए खेलाडियों से भी मेरी चर्चा हुई है और सभी पार्टि के चुने हुए प्रतिनिद्यों से भी मेरी चर्चा हुई है दो राहत केम्पों में मैं गया दोनों राहत केम्प में स्थीती का जाईजा भी लिया है और अलग-अलग स्थर के भारत सरकार और मनिपूर सरकार के अधिकारियों की, सिविल अधिकारियों की और सुरक्साबलों की मीटिंग भी मैंने की है हमने धेर सारे फैसले भी किये हैं जो आज मैं बताना चाहूँगा भारत सरकार विगत एक मैने से चलती हुई हिंसा होने के कारण और हिंसा में किसकी जिम्मेदारी है इस सभी की जाँच के लिए हाई कोट के चीप जस्टिस स्तर के रिटाइड नियायदीस का नियाई आयोग घठीद करकर जाँच करेगा और इजाँच भारत सरकार की और से कराई जाएगी भारत सरकार मनिपूर के गवर्नर साहिबा की अध्यक्स्ता में एक सान्ती समिती का गठन करेगी जिसमें सभी का समावेश होगा उद्योपती भी होंगे, खिलाडी भी होंगे, रादितिक दलों के प्रतिनिदी भी होंगे, चुने हुए प्रतिनिदी भी होंगे और अलग-अलग सिविल सुसाइटी और गैनेजाइश्चन के प्रतिनिदी भी सभी प्रकार के होंगे मनिपूर में अभी धेर सारी एजंसिया सुरक्षा की दुरुष्टी से काम करी है उनके बीच में बहतर समन्वाई के लिए एडवाईजर स्रीकुलदीप सिंग जी जो की रिटाइड डीजी सीर पीएफ है उनकी अध्यक्स्ता में इंटर एजंसी इनिफाइड कमांड की व्योस्ता आज से ही हम रचना में लाएंगे जो सभी एजंसियों के बेटर कॉडिनेशन के लिए पक्सपात विहिन कॉडिनेशन के लिए इनकी अध्यक्स्ता में काम होगा जितने भी केस रजिस्टर किये गए हैं इसमें से पांच केस चैनित किये गए हैं और एक केस इन जन्रल कॉंस्पिरसी का रजिस्टर करकर एक छे केसों की जाँच सीबी आई का विशेष्ट दल करेगा जो भारत सरकार के तत्वाधान में किया जाएगा और मैं सभी मनिपूर्वास्यों को विश्वास दिलाना चाहता हूँ किसी भी पक्सपात और भेदभाव के बगएर हिंसा के मूल तक जाकर आने वाले सभय में कभी हिंसा नहो इस प्रकार की एक नूट्रल जाँच और दोस्यों तो को डंडित कने की कारेवाही की जाएगी एक relief and rehabilitation package को भी तयार किया गया है जितने भी लोगों का जान गया है वो सभी को 5 लाख रूपिया मनिपूर सरकार की और से और 5 लाख रूपिया भारत सरकार की और से 10 लाख रूपिया दिया जाएगा ये रासी डीबीटी के माध्यम से उनके परिवार जनों के सिधे बैंक एकाउंट में ट्रास्पर की जाएगी जो इंजड हुए हैं उन इजागरस्तों के लिए जिनकी प्रॉपर्टी का नुक्सान हुआ है उन लोगों के लिए भी एक रिलीफ एंड रिहेबिटेशन पैकेज ताई कल लिया गया है जिसकी डिटेल गोशना कल भारत सरकार के ग्रूम अंत्राले से हम करेंगे मनिपूर की जनता को चीज वस्तुओं की कमी न हो इसके लिए 30,000 मेट्रिक टन नियत कोटा से एक्स्ट्रा चावल भारत सरकार ने यहाँ पर भेजा है वो चावल 15-15,000 मेट्रिक टन के दो महिने तक 15-15,000 मेट्रिक टन भीजा जाएगा गैस, पेट्रोल और सबजीयों की भी आपूर्ति की व्योस्ता कर दी गई है सारी चीजे ओन वे हैं और उनके वीतरन के लिए सस्ता अनाजगी जो दुकान है इसके अलावे एक अलग से कैम्प खुला जाएगा जहां उनके इलेक्ट्रोनिक रासनकार्ट से भी अनाज मिलेगा और जिनको परचेस करकर चाहिए उसको भी मिलेगा महां से सबजीया भी बाटी जाएगी, दवाईया भी बेची जाएगी और पेट्रोल पंप कुछ चैनित कर दिये गए हैं, लगबग 15 पेट्रोल पंप जो दिन राद खुले रहेंगे, जिससे पेट्रोल की किल्लत यहाँ पर हो न सके आवाजाही में आप सभी जानते हैं थोड़ी दिक्कत है इसलिए खौन सेंग रेल्वे स्टिशन अभी पूरा नहीं बना है मगर लाइन तयार हो गई है, तो हमने टेंपरररी प्लेट्फरम बनाने का नेने किया है जो एक ही सब्ता में बन जाएगा, तो रेल से भारत के बाकी हिस्सों से मनिपूर की आपूर्ती करने के लिए ये बहुत बड़ी सुवीदा होगी युद्धिस्तर पर एक प्लेट्फरम बनाने की कारेवाही कल से ही सुरू हो गई है मैं आसा करता हूँ कि 4-5 दिन के अंदर ही हम रेल के माध्यम से यहां आपूर्ती सुरू कर देंगे तो रेल जब आना सुरू होगी तो चीजों की कमी में बहुत सुधार हो जाएगा दोनों और लोग सिप्ट हो गए इसके कारण मेडिकल डॉक्टर की भी असुवीदा विशेश कर कुकी भाईयों के क्षित्र में हुई है भारत सरकार ने आठ टीमे जिसमें 20 डबल ग्रेजुएट डॉक्टर होंगे वो डॉक्टरों के साथ उनकी टीमे भी होंगी वो टीमे वहां से रवाना हो चुकी है पाँच टीम तीन टीम पहुँच चुकी है और पाँच टीम आज साम तक यहां रिपोर्ट कर देगी जो मोरे, चुराचानपूर और कॉमकॉक्की के एरिया में ख्षित्रों में मेडिकल सुविदाओ का काम करेगी और बाद में इमफाल में भी अगर यह काइसिस होती है तो आसाम सरकार के डॉक्टर लाने की भी हमने व्यवस्ता की है कॉम्पिटिटिव एक्जाम और सिक्सा में मनिपूर के विध्यार्थियों को कोई व्यवदान नहों इसलिए बारत सरकार के सिक्साविभाग के उच्छ अधिकारी आज यहां पहुँच चुके हैं उनका और मनिपूर के सिक्साविभाग के अधिकारियों का मीटिंग होने के बाद एक कॉंक्रेट प्लान जिसे की बच्चों की पढ़ाय लिखाई बाधित नहों उसको हम बनाएंगे जिसमें online education, online examination और distance teaching की भी व्यवस्ता की जाएगी यह सारी व्यवस्ता को हम दो दिन के अंदर एक final स्वरुप दे देंगे जिसे बच्चों की सिक्सा में और examination में किसी भी प्रकार का व्यवदाय नहों कोट में मनिपूर के कुछ हिसों से आने में तकलीफ है हम हाई कोट के साथ चर्चा कर रहे हैं तीन जगे पे virtual माध्यम से एपियर हो सके इस प्रकार की व्यवस्ता की है करने जा रहे हैं हम चुराचांदपूर मोरे और कमपोक्वी में जहां से मनिपूर हाई कोट में सीधी अपनी बहस भी कर सकेंगे और हाई कोट लिब्रल तरीके से उनको जब तक स्थीती नॉर्मल नहीं हो जाती डेट भी दे पाएगी इसे काम करने में काफी सरलता होगी आवा जाही की सरलता के लिए ये तीनोक शित्रों से एक अस्थाई हेलिकॉप्टर यातायात की व्यवस्था भी हम करने जा रहे हैं जो सिर्फ 2,000 रुपिया पर परसन के रेट से इन लोगों को एरपोर्ट तक छोड़ देगा और इंटरनल ट्रांस्पोर्टेशन की भी व्यवस्था हेलिकॉप्टर के माज्यम से हम करेंगे भारत सरकार और मनिपूर सरकार ने हेलिकॉप्टर सेवा का बागी खर्चा भारत सरकार और मनिपूर सरकार उठाएगी जैसे सुदूर्ग शित्रों में आवा गवम में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहुत इस सभी प्रकार की व्योस्ता सुचारू रूप से चले इसलिए एक जॉइंट सेक्रेटरी स्तरके गुरूविभा के अधिकारी मनिपूर में उपस्तित रहेंगे और पांच डाइरेक्टर स्तरके अधिकारी भारत सरकार के अलग-अलग मंत्रा लेके यहाँ पर उपस्तित र लेही ट्रायल बेस पर 10 किलोमीटर बाड लगाने का फैंसिंग करने का काम हमने पूरा कर लिया है और 80 किलोमीटर के काम को हमने टेंडरिंग कर चुके हैं और बाकी की बॉडर की हम सर्वे भी चालू कर रहे हैं और पडोस के देश से आने वाले लोगों की बायोमेट्रिक् इंप्रेशन लेने का भी काम चालू है जिससे आने वाले दिनों में उकसावे से यहां पर हिंसान न हो मेरी सभी मनिपूर वास्यों के से अपील है कि आप टूपिया अप्प्रावों पे ध्यान न दे अप्पावों के निरसन के लिए यहां पर कुछ टोल फ्री नंबर बन रखें मनिपूर में सांती के कारण विकास का एक नया यूग छे साल से चल रहा था कौट के एक फैसले के कारण थोड़ी मिसंडरस्टेंडिंग के कारण यह मनमुटा हुआ है मुझे भरोसा है कि मनिपूर की जनता आपसी सद्वाव के साथ चर्चा करकर जल्दी इसका नि केंदर सरकाल का सवाल है मैं एक सब्सट कर देना चाहता हूं मैं सूगरूप वालों को भी एक कठोर संदेश देना चाहता हूँ किसू agreement का किसी भी प्रकार का violation किसी भी प्रकार का विचलन बहुत सक्ती से साथ लिया जाएगा और वो समझोते के भंग के रुप में लिया जाएगा तो कुपिया समझोते की सभी सर्तों का कठोरता से आप पालन करिए आज से हम इसको बहुत strictly monitor करेंगे और जिन लोगों के प अपिल करना चाता हूँ कि अपने अपने हत्यार पूलिस के सामने सरंडर कर दें कल से पूलिस कंबिंग operation करेगी और कंबिंग operation करने के बाद जिन के पास से अथियार मिलेंगे उनपर कठोर नयाईं धाराय लगाई जाएगी तो मेरा सभी से अपिल है कि जिन पास अथ्यार हैं वो सभी लोग पुलिस के सामने अपने अथ्यारों को सरंडर कर दें मैं सभी civil society organization से भी निवेदन करना चाहता हूँ कि अफ़ाओ पर ध्यान न दे समय सांती बनाने का है समाज के अंदर सद्भावना बढाने का है और जिस काम के लिए आप लोगों ने organization बनाया है मैं मानता हूँ वो काम यही है तो आप लोग रुपिया दोनों साइड से सांती बनाने का चर्चा का और सद्भाव बढाने का महोल बनाए ऐसी मेरी आप सबसे विननती है धन्यवाद एक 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 आराम से करिए बैट कर करिए एक मिट मैं समझ गया है मैं हिंदी में बूला इसलिए साइड मेरी बात कॉमिनिकेट नहीं हो पाई अब ध्यान से सुएगा सू मिलिटन अगर समझोते की किसी भी प्रकार की सर्थ का उलंगन करते हैं तो अब उन पर कठो जो भी सुचना हही इसको हम डेल्ट कर रहे हैं और कड़ाइ के साथ डेल्ट कर रहे हैं एक एक सेकंडे सेकंड इसलिकर मैं बताता हूं आप बताएँ' pod सबको मुखा मिले तक दिखे हमारी बात्ची सभी से चल रही है नौर्थीस्ट में अब तक 15 अलग-अलग हथ्यारी ग्रूपों से हमारा समझोता हो चुका है आठ हजार से ज्यादा लोग सरेंडर हो चुके हैं नरेंद्र मोदी सरकार बनने के बाद 2014 से लगबग लगबग आठ हजार उग्रवादी हथ्यार डाल कर मेंस्ट्रिम में आए बाकी लोगों से भी बात्चीत चल रही है ये सभी से बात्चीत एक उच्चतम स्थर पर मसले होते हैं इसका निप्टार आलामने में समय लगता है एक सेकंड सब को कहें दिखे भारत सरकार ने मनीपूर की एकता और अखंडत्या के बारे में कई बार अपना स्टेंड घूसित किया है इसमें हमारा कोई बढ़लाव नहीं है मैं अभी कोई ऐसी बात करना नहीं चाहता जिससे सांटी में दखल पड़े और मेरा आपसे भी निवेदन है कि हेडलाइन बनाने में कुरूपिया है से सवाल मत पूछे जिससे आईदर और साइड पर एग्रेशन बढ़े देखे वारता और समवाद यही रास्ता है मत बेदो को और मिस अंडरस्टेंडिंग को क्लियर करने का मुझे लगता है एक बार राजपाल महोदया की अध्यक्सता में पीस कमिटी घूम कर सबको सुनेगी मैंने भी सुना है काफी सारी चीज़े आई हैं मैंने एक दूसरे के साथ कॉम्मिनिकेट भी किया है एक दूसरे के ग्रिवन्सिस को वो दोनों ग्रूप भी अपने यहा सांती होते हैं तुरंट कर देंगे दिखे एक जामनेशन नहीं है सिक्यूरिटी लिए चीज़ों का इस प्रकार से जवाब नहीं दिया जाता है आप भी ज़रा सूचेगा कि सवाल कैसे पूछने चाहिए चलो यह आपकी राय है मैंने मेरी राय बता दी आप आपकी राय जनता को बताए धन्यवाद जी मुझे दोनों कॉम्टी के सीएसो के माध्यम से विश्वास दिला गया है कि जो मिस्टेंडर्स टेंडिंग है इसको हम जल्दी ही निप्टारा करेंगे और दोनों कॉम्टी ने अपनी अपनी जनता के साथ बाचीत करना भी सुरू कर दिया कि ग्राउंड रिपोर्ट भी मिलती है मैं बहुत ऑप्टिमेस्टिक हूँ कि जैसे ही राजपाल महोदाय की अध्यक्स्ता में एक कमीटी घूंकर सबसे चर्चा करना सुरू होंगी समाधा निकल आएगा एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब दिखे मैंने काफी सारी चर्चा करी है स्थीती से अवगत भी कराया है सुजाव भी दिये है मगर वो आपके लिए नहीं है राज्यसरकार के लिए इस वाइले की तरविकास के रास्ते पर चला जाएगा मुझे पूरा विश्वास है मैंड़ आपने एक बार पूछ लिया ना इन्वेस्टिकेशन हो रहा है मगर मैंने पहले अपिल करना चाहता था मैंने आज अपिल कर लिया है जिनके पास भी आम है आम से हो सरंदर कर दे बाद में कॉम्बिंग भी होगा और कठोड कारिवाही भी होगी हमारे पास सुचनाय भी है पहले मेरी बात पूरी आप सुन लीजे दस किलोमेटर बॉर्डर फैंसिंग हमने ट्राइल बेस पर किया है और इसके आधार पर 80 किलोमेटर और कर रहे हैं बाकी का सरवे चल रहा है और जहां तक बाकी स्टेटों का सवाल है जहां जहां प्रॉब्लेम होगे बारत सरकार जरूर सोचेगी रिपोर्ट के आधार पर अिजा जहां प्रवय क्णिन तक बाकी से चाहिए आव बेसी मิडोर प्रॉब्ले स्टेटों बाकी स्टेटों के लिइसा जूं जहां पalon記得 फिर प्रॉब्ले सप्सक्ती अभार पर प्रॉबbénergie घमतिरी है और अपिंस्पां समझ गया हमारे पास जो सुचना है इसके आधार पर मैंने उनको अपिल की है कि वायोलेशन न करें वायोलेशन करते हैं तभी कदम उठाने की बात है और वायोलेशन करेंगे तो कदम उठाना चाहिए इसमें आप भी सहमत हैं मैंने यही कहा है कि वायोलेशन न करें ना जी, मैंने पहले ही कहाए, नसली हिंसा है. हम उनसे चर्चा करेंगे, स्थीती सामानी होने के बाद उनकी यही मनसा रही, तो फिर उसके लिए भी सोचा जाएगा, मुझे विश्वास है कि स्थीती सामानी होने के बाद, एक नुसरे पर विश्वास होने के बाद, पूर्वावत स्थीती हो जाएगी. मैंने इसलिए कहा कि सबके थम इंप्रेशन और आई इंप्रेशन लेने की शुरुवात अल्रेडी कर चुकी है बाद सरकार, शिर्व मनिपूर ने सभी राजियों होने. एसा है कि suspension of operation की कुछ condition से तो इसको मानना चाहिए, तभी तो suspension of operation रहता है अगर condition तूपती है तो दोनों और से तूटेगी फिर मैं आपसे बहस नहीं कर सकता मैंने मेरा जवाब दे दिया काफी कुछ मात्रा में arms आ गये हैं और जब more बाता है तब उस पर direct firing करना एक जिजग होती है अब स्थिती सामन्य हुई है और मुझे विश्वास है कि आज मेरे कहने के बाद काफी मात्रा में और भी आ जाएंगे नहीं आएंगे उसको हम कठोड़ता के साथ combine करकर डूंडेंगे दिखें आप प्रेस कॉन्फरेंस में इस तरह की सूचना है मुझसे अपिक्सा नहीं कर सकते हैं भईया इसके लिए आपको exam देना पड़ेगा security force में आना पड़ेगा या तो agency में आना पड़ेगा चले मुझे लगता है अब repetition हो रहा है मैं अंत में आप लोगों को भी अपिल करना चाहता हूं कि आप भी सांती हो इस दिशा में आपका reporting भी किजे आप सभी अपिल भी किजे और सभी समुदायों को सांती बनाने में आपका सयोग भी दिजे बहुत बहुत धन्यवाद